कुंडली में व्याप्त नवग्रह दोष दूर करने के आसान उपाय। भारतीय ज्योतिष शास्त्र में सूर्य, चंद्रमा, गुरु, मंगल, शनि, बुध, शुक्र, राहु और केतु को नवग्रह माना जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इन नवग्रहों की स्थिति और गति का हमारे जीवन पर निर्णायक प्रभाव पड़ता है। इन ग्रहों के प्रतिकूल होने पर जीवन में परेशानियाँ आनी शुरू हो जाती हैं। इन ग्रहों की प्रतिकूल अवस्था को ही ग्रह दोष कहते हैं। ज्योतिष शास्त्र में ग्रहों के दोष को दूर करने के कई उपाय हैं। इनमें से कुछ आसान उपाय हम आपको बता रहे हैं, जो आपकी कुंडली में व्याप्त ग्रह दोष से मुक्ति दिलाते हैं। चंद्र दोष दूर करने का उपाय। कुंडली में व्याप्त चंद्र दोष को दूर करने के लिए पूर्णिमा की रात में चंद्र देव को जल चढ़ाना चाहिए। इसके साथ चंद्र दोष दूर करने के लिए सफेद चीजों जैसे चावल, शक्कर, दूध आदि का दान करें। मंगल दोष दूर करने का उपाय। मंगल दोष से मुक्ति के लिए मंगलवार को मसूर की दाल या लाल रंग की वस्तुओं का दान करना चाहिए। इसके साथ ही मंगलवार को भात पूजन करवाने से भी मंगल दोष के अशुभ प्रभाव में कमी आती है। बुध दोष दूर करने का उपाय। कुंडली में व्याप्त बुध दोष दूर करने का सबसे सरल उपाय है बुधवार के दिन नियमित रूप से गणेश जी को दूर्वा अर्पित करें। हरे रंग की वस्तुओं का दान करना भी बुध दोष से मुक्ति दिलाता है। गुरु दोष दूर करने का उपाय। गुरु या बृहस्पति ग्रह के दोष को दूर करने के लिए प्रत्येक गुरुवार को भगवान विष्णु को केले का भोग लगाने और उन्हें केसर या हल्दी मिश्रित जल चढ़ाना चाहिए। शुक्र दोष दूर करने का उपाय। शुक्र दोष दूर करने का सबसे सरल उपाय है प्रत्येक शुक्रवार को मां लक्ष्मी का पूजन करना और उन्हें गुलाबी रंग के फूल समर्पित करना। इसके साथ ही शुक्र ग्रह के बीज मंत्र का जाप करना चाहिए।
सूर्य दोष दूर करने का उपाय। सूर्यदेव नवग्रहों के स्वामी हैं। सूर्य दोष दूर करने के लिए नियमित तौर पर सूर्य देव को तांबे के लोटे से जल का अर्घ्य देना चाहिए। अर्घ्य देने के जल में रोली और लाल रंग का फूल मिलाकर अर्पित करना लाभप्रद होता है। शनि दोष दूर करने का उपाय। शनि दोष से मुक्ति के लिए प्रत्येक शनिवार को शनि देव की पूजा करें और शनि देव या पीपल के पेड़ को सरसों का तेल चढ़ाएँ। गरीबों और कुष्ठ रोगियों को भोजन करवाएँ और काले रंग की चीजों का दान करें। राहु दोष दूर करने का उपाय। राहु दोष से मुक्ति के लिए भगवान शिव का पूजन करना चाहिए। इसके साथ चांदी का नागनागिन का जोड़ा बनवाकर इसे नदी में प्रवाहित कर दें या शिवलिंग पर चढ़ा दें। आपका राहु दोष दूर होगा। केतु दोष दूर करने का उपाय। केतु दोष से मुक्ति के लिए काले सफेद रंग के कुत्ते को पालना चाहिए या फिर कुत्ते को बेसन का लड्डू खिलाना चाहिए। गरीब व्यक्ति को सफेद रंग का कंबल का दान करना भी लाभप्रद होता है।